अगर दोस्तों आप अभी भी A23 पर रमी गेम्स खेल रहोंगे तो यह वीडियो आपके लिए ही बना है तो सबसे पहले गाईज अगर मैं आपको बता दू कि इंडिया में अगर सबसे पॉपुलर गेम कौन सा होगा तो होगा A23 रमी और उसके बाद आएगा रमी सर्कल और बहुत सरे अप्लिकेशन से पर आजके इस विडियो में specially रमी सर्कल के बारे में आपको बतानेएवालों कि सबसे पहले अप्लिकेशन आया था और इस इस तरहके का एप्लिकेशन डेवलप किया था कि जहांसे सबसे पहले आप देख सकते कि यहां पर 10 पॉइंट सी जाता है अगर आप ड्रॉप दे दो वही बात करें अगर हम बाकी की जो दूसरा अप्लिकेशन से वहां पर 20 पॉइंट जाता था तो इस बज़े से अप्लिकेशन काफी पॉपुलर हुआ था इंडिया में औ इतना हर गयह तो अभी भी मैं आप सबको बतनाव चाहूंगा का यहां पर देख सकती में एक गेम खेल रहा था यहां CAP यह पर एक गेम develop किया一個 variation develop किया है जहांपर होता कि हर एको 50 रुपीज लागाना होता है और इसका क्यों वह सबसे पहले क्या बोलते हैं कि हमें एपर अब टू 5000 रुपीज देंगे प्रफटी रुपीज लगाते तो एक स्पीन होता है और उसके बाद या पर आपको अप्टू 500 रुपीज या उससे भी ज्यादा मतलब 5000 तक आपको यापर आमोट मिलता है पर यापर देख से जैसे मैंने स्पीन किया तो मैं इसके लिए स्पेसिफिक देखने के लिए मैंने और यिससे के ओपर 10 बार 20 बार इस तरह के से हैं यापर स्पीन किया पर हर एक बार मुझे न 100 रुपीज और उसके बाद मिला उन-50 तो इस तरीके से आमोंट हर बार आपको भी मिलता होगा और मेरों को भी उतने आमोंट बिला और यह पर आप देखेंगे बात करेंगे तो यह पर बहुत सरे बोट्स प्लेयर भी आये जो कि 823 रमी पर होते और गयाज मुझे अभी भी पता नहीं चल रहा कि बहुत सरे लोग ह खेल रहे अभी भी क्योंकि अगर मैं आपको बता दू कि रमी के उपर बहुत सरा टैक्स लग रहे और फिर भी अगर आप लोग पहले प्रॉफिट नहीं कर रहे थे और अब प्रॉफिट भी कर रहे होंगे तो उसका भी 30% गवर्मेंट ले रहे तो मुझे यही पता नहीं और यह से आपने 1,500 रुफिट बना ले तो यह पर आपका क्या होता है जो भी आपने 500 रुफिट अर्निंग किया है उसके उपर आपको 30% टाक्स देना पड़ते तो उसका मतलब आपका जो टाक्स है हो 30% चला गया तो उतना अगर आपका आमोन चला जाते तो आपके बस ब बताना था अगर आपको अर्निंग करना होगा तो एज दूसरा में आपको वेपसर्स बताते जाओंगा जैसे आप कुछ अच्छा काम करके वहां से अर्निंग कर सकते पर रमी गेम्स बिल्कुल छोड़ना होगा आपको तो आज मैंने यह आपको थोड़ा सा बता है आपको